जाए क्या?
तो मेरे सभी दोस्तों को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ सोसाइटी में गणेश चतुर्थी के दिन सभी लोग गणेश मूर्ति को लेकर के स्थापित करने के लिए जा रहे थे। और तीज का नेक्स्ट डे है, तबीयत ठीक नहीं थी मेरी, तो मैंने जल्दीबाजी में दाल और चावल बनाया था, तो मैं वही शूट हल्का सा की थी। मैंने कोई ब्लॉगिंग नहीं की थी, पूरे टाइम मेरी तबीयत ही नहीं सही थी।
Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं दीक्षा और आप लोगों का मेरे इस नए ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज है 8 तारीख और परसों तीज थी और मेरा कल ब्लॉग नहीं आया था क्योंकि तबीयत ठीक नहीं थी व्रत के बाद, और तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गई थी। तो कल मैं गई थी शाम को हॉस्पिटल और वहाँ पे मैं दवा ववा लेकर के आई हूँ। तो अभी मुझे थोड़ा आराम है, तो अभी देखती हूँ, मैं बहुत लंबा ब्लॉग तो नहीं बनाऊँगी। और कल जो तीज के दिन व्रत के बाद सामान छूते हैं सुबह में, तो वो सब चीज़ें अभी मंदिर पे नहीं जा पाई थी मैं देने के लिए पंडित जी को, क्यों जो छुआ हुआ सामान होता है वो देने जाते हैं, तो वो सब मैं निकाली हूँ और अभिनव को मैं अभी भेजूँ। तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ सभी जो मैं छुई थी, तो वो सब इकट्ठा करके मैं दे देती हूँ, तो वो ले जा करके अभी इस टाइम जो है दे देंगे मंदिर पे। और देखती हूँ मैं जाती हूँ कि नहीं जाती हूँ, मेरी तो हिम्मत बिल्कुल नहीं हो रही है। आज तीज के बाद आज 2 दिन हो गया है, लेकिन पता नहीं क्यों बहुत वीकनेस सी हो रही है और ऐसे लग रहा है कि मिचली सा आ रहा है, तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। दवा लेकर के आई हूँ और अभी 2 टाइम से मैं दवा खा रही हूँ, थोड़ा आराम तो है मुझे पहले से। इंजेक्शन वगैरह भी मुझे लगे हैं, तो ये देखिए यहाँ पे इंजेक्शन लगा था और यहाँ पे पता नहीं क्यों ब्लू हो गया है, मे बी सही से ना लगाया हो उन्होंने या जो भी है, वहाँ पे दर्द भी हो रहा है मुझे। तो अभी मैं इस ब्लॉग को बहुत लंबा नहीं करूँगी और शाम का टाइम है, अभी हम लोगों ने चाय पिया है सब लोगों ने, तो बस चलते हैं और ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। और सच पूछो तो मेरा ना ब्लॉग करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से मैं मेहनत कर रही हूँ, ब्लॉगिंग कर रही हूँ, कोई भी देख नहीं रहा है, या हो सकता है मुझे बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, लोगों को पसंद नहीं आ रहा है मेरा बनाया हुआ ब्लॉग, या एडिटिंग में प्रॉब्लम आ रही है, जो भी है। तो इतनी मेहनत करने के बावजूद अगर व्यूज़ नहीं आएगा तो कोई मतलब नहीं है मेरा मेहनत करने का। और मैं उस टाइम को कहीं और यूटिलाइज़ करूँ, कुछ और मेहनत वाला काम करूँ मैं, ताकि उसका अच्छा रिज़ल्ट आए। क्योंकि 20-30 लोग देखते हैं, तो मुझे नहीं लग रहा है कि मैं 3-4 घंटा लगा के ब्लॉग शूट करूं, फिर एडिट करूं उसको फाइनल, और फिर उसको पोस्ट करूं, उसके बावजूद मतलब मेरा 5-6 घंटा तो जाता ही जाता है और उसके बाद रिज़ल्ट कुछ नहीं आ रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि इस चीज़ को कंटिन्यू करना चाहिए। और 26 तारीख तक मेरा वो था कि जो मुझे पनिशमेंट मिली थी कि मैं मोनेटाइज नहीं कर सकती अपने चैनल को, तो 26 सितंबर को मैं एक बार फिर से ट्राई करूँगी। अगर मोनेटाइज हुआ तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं छोड़ दूँगी, क्योंकि जब तक कोई अच्छा रिज़ल्ट ना आए तो उस चीज़ में काम करने का कोई मतलब नहीं है। और मुझे इसमें कोई सपोर्ट भी नहीं रहता है, ये तो बिल्कुल सही बात है। तो चलिए देखते हैं क्या करना है मुझे, मैं कंटिन्यू करती हूँ कि नहीं करती हूँ। तो दोस्तों हम लोग जा रहे हैं मंदिर की ओर और एनर्जी बिल्कुल डाउन है, तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा आज ब्लॉग शूट कर लें, क्योंकि 2 दिन का गैप हो चुका था और कोई काम अगर कर रहे हैं तो उसमें गैप करना अच्छी बात नहीं है ना। तो जब तक कर रहे हैं तब तक अच्छे से करें, फिर जब छोड़ देंगे, देखिए छोड़ते हैं कि क्या करते हैं, तो वो 20-25 दिन के बाद डिसाइड हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल चल रहे हैं ये पंडित जी को देने और मंदिर पहुंच करके ब्लॉग को कंटिन्यू करेंगे। पता नहीं क्यों है ना वो वैसे हो जा रहा है, ब्लर हो जा रहा है वीडियो,
क्यों फोकस नहीं कर पा रहा है क्या?
नहीं फोकस कर रहा है, फिर थोड़ी थोड़ी देर पे नहीं कर रहा। देखिए यहाँ पे सबके घर पे सोलर पैनल लग चुका है। मेरे मायके वाले घर भी लग रहा था, पर जब तक लगने वाला था तब तक मैं चली आई, वरना मैं शूट की होती, लेकिन मैं यहाँ चली आई। तो हम लोग आ गए यहाँ पे और स्कूटी को यहीं पे खड़ा कर देते हैं और यहाँ से पैदल चलेंगे। यहाँ पे कितने सारे फूल हैं, पता नहीं ये वाला फूल पूजा में चढ़ाते हैं कि नहीं, आप लोग बताइएगा मुझे ना, मैं दिखा रही हूँ एक सेकेंड। ये वाला फूल पूजा में चढ़ाते हैं कि?
देखो बहुत सुंदर अक्टूबर में
तो देखिए सारे बच्चे खेल रहे हैं और यहाँ हमारी सोसाइटी में नीचे ओपन जिम भी है।
वो पता है पेड़।
और कुछ छोटे बच्चे यहाँ खेल रहे हैं। यहाँ पे छोटे बच्चों का बना हुआ है, शीशा है के लिए भी है। हाथ में मोच आ गई है, बहुत दर्द कर रहा है। यहाँ पे स्वेलिंग भी है ना। तो चलिए चलते हैं यहाँ पे दर्शन करके फिर घर चलते हैं। और लग रहा है कोई कथा वथा अंदर चल रही है।
तो हम लोगों का दर्शन अच्छे से हो गया है। और ये हमारे पंडित जी हैं सोसाइटी के, तो इनको हम लोगों ने सीधा दे दिया है जो भी छुआ था और प्रसाद ले करके। और यहाँ पे जो ये यहाँ सिस्टर खड़ी थी जिन्होंने ये कथा ऑर्गेनाइज़ किया था और हर हफ्ते ही होती है, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि आप लोग भी कथा सुनिए। तो हम लोग भी कुछ देर के लिए यहाँ बैठ गए थे और बहुत अच्छा लगा था कथा सुनकर।
बस आप इसलिए है क्योंकि आप मेरी इच्छाएं पूरी कर रहे हैं और मैं आपकी इच्छाएं पूरी कर रहा हूँ, और जब जिस समय वो बंद होता है उसी समय रिलेशनशिप टूट जाता है, है ना। तो प्रेम संबंध में ऐसा नहीं होता है। प्रेम संबंध में क्या होता है कि एक व्यक्ति दूसरे की इच्छा के लिए कार्य करता है, है ना। वास्तविकता में प्रेम क्या है, वही है। तो इसलिए एक चीज शास्त्र ये भी बोलता है कि वास्तविकता में एक मनुष्य का कभी मनुष्य से प्रेम नहीं हो सकता, क्योंकि मनुष्यत्व में निस्वार्थता कभी कंप्लीटली 100% नहीं हो सकती, क्योंकि शरीर है ये, है ना। तो एट the and कहीं ना कहीं जाके अपना विचार आ ही जाएगा, पर भगवान के साथ प्रेम हो सकता है, क्योंकि भगवान जो है क्या है, उनकी कैपेसिटी अनलिमिटेड है रिसिप्रोकेट करने की। पर एज अ ह्यूमन, है ना, ऐसा मनुष्य हमारी कैपेसिटी क्या है, लिमिटेड है, है ना। चाहे कोई कितनी ही मतलब संसार में सबसे उच्चतम कैटेगरी का रिलेशनशिप, सबसे अच्छा रिलेशनशिप है एक माता और एक बच्चे का, क्योंकि उसमें सबसे कम स्वार्थ है। ऑल्दो कलयुग में वो भी खराब हो रहा है, है ना, इतने सारे लोग अबॉर्शन कर रहे हैं, है ना, माता ही बच्चे का हत्या कर दे रही है, इतना मतलब कलयुग ऐसा हो रहा है, है ना। बट शास्त्र बताते हैं कि जो माता और बच्चे का जो संबंध है ये क्या है, सबसे सबसे मधुर है, और मतलब ये बहुत सेल्फलेस है, है ना। पर अगर इससे भी कोई सेल्फलेस रिलेशनशिप एग्जिस्ट कर सकता है, वो है एक जीव का भगवान से, है ना।
क्योंकि भगवान की कैपेसिटी क्या है, अनलिमिटेड है रिसिप्रोकेट करने के लिए। तो इस श्लोक में भगवान क्या कह रहे हैं कि हे अर्जुन, आप संसार के मोह रूपी जंगल से बाहर निकलो, है ना। और उसका तरीका क्या है, संसार से आसक्ति हटा के भगवान में आसक्ति को जोड़ना। अच्छा, और आप अपने अपने, अब हर व्यक्ति की अलग आसक्ति हो सकती है, तो ये आपको कैसे खुद से मॉनिटर करना पड़ेगा, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करना पड़ेगा।
हेलो दोस्तों, तो मंदिर आए थे और यहाँ पे भगवत कथा चल रही थी, तो आधे से एक घंटे के करीब हमने भगवत कथा सुनी है। और अभी ऐसे फील हो रहा है कि बहुत ज़्यादा सांसारिक आसक्तियाँ मेरे ऊपर छा गई हैं और उससे निकलने के लिए मैंने जपमाली ले ली है, राम नाम का अब मैं जाप करूँगी। गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो देखिए यहाँ सुबह सुबह हमने बनाया है पोहा और साथ में बनी है चाय।
बढ़िया लगा यार।
अच्छा लग रहा है। हेलो दोस्तों, आप लोग के यहाँ मौसम का क्या हाल है? हमारे यहाँ तो इतनी तेज़ बारिश हो रही है, इतनी तेज़ बारिश हो रही है, मैं आप लोग को दिखाती हूँ, एक सेकेंड। ये देखिए कितनी घनघोर बारिश हो रही है और बहुत देर से हो रही है, थोड़ी देर से नहीं हो रही है, बहुत देर से हो रही है। देख सकते हैं लगातार पानी गिर रहा है, ये सब पूरा पानी लग गया है चारों तरफ। इतना ही नहीं, घर में भी पानी पूरा आ गया है। और ये देखिए पूरी बालकनी जो है पानी से भरी हुई है, ये सब पूरा पानी पानी भर गया है। मतलब हमने स्लाइडर लगवा रखा है, लेकिन स्लाइडर बंद होने के बावजूद ये साइड साइड से पानी आ रहा है और पूरा मतलब बहुत देर से वाइपर से पानी जो है खींच रहे हैं उधर चला जाए, लेकिन अब लगता है जब फाइनली बारिश बंद होगी तभी ये सूख सकता है, क्योंकि लगातार बारिश हो रही है। और ये कपड़े वगैरह जो भी फैले हुए थे सब भीग गए हैं वापस से। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों फैमिली में शेयर करिएगा, और अगर इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय। और देखिए मेरी तुलसी जी भी सूख गई हैं, तो नई तुलसी जी ला के मैं लगाने वाली हूँ। बाय।